शनिवार की देर रात मुंबई में गदर 2 की सक्सेस पार्टी रखी गई थी। इस दौरान इस पार्टी में बॉलीवुड सितारों का जमावड़ा लग गया। इतना ही नहीं, इस पार्टी में ऐसा नजारा देखने को मिला जो शायद ही किसी ने कभी सोचा भी होगा। दरअसल Sunny Deol की गदर 2 की सक्सेस पार्टी में Shah Rukh Khan भी पहुंचे अपनी पत्नी गौरी खान के साथ। इस दौरान वो अपनी पत्नी संग बेहद स्टाइलिश अंदाज में नजर आए थे। बता दें कि Shah Rukh Khan और Sunny Deol सालों बाद किसी पार्टी में एक साथ पोज देते हुए नजर आए हैं, जिसका वीडियो इस समय पूरे सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। जी हां, सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में Sunny Deol और Shah Rukh Khan एक साथ नजर आ रहे हैं। इस दौरान Sunny Deol ने ब्लैक टी शर्ट और ब्लू ब्लेजर और पैंट पहना हुआ है। इसके साथ ही Shah Rukh Khan ने ग्रे कलर की जैकेट के साथ ब्लैक टी शर्ट और ब्लैक कार्गो पैंट पहना हुआ है। इस दौरान दोनों स्टार्स पेपराजी के आगे पोज देते हुए नजर आ रहे हैं। यहां तक कि दोनों एक दूसरे को गले लगाते हुए भी दिखाई दिए, जो नजारा फैंस की नजरों में बस गया। बता दें कि ये मोमेंट फैंस के लिए इतना स्पेशल इसलिए है क्योंकि Sunny Deol और Shah Rukh Khan ने 16 सालों तक एक दूसरे से बात नहीं की थी। साल उन्नीस सौ तिरानवे में रिलीज हुई फिल्म डर में Sunny Deol और Shah Rukh Khan ने एक साथ काम किया था। फिल्म में Shah Rukh Khan विलन के रोल में थे और Sunny Deol लीड हीरो का किरदार अदा कर रहे थे। इसके बावजूद Shah Rukh Khan फिल्म में विलन से ज्यादा हीरो बनकर उभरे और यहीं से Sunny Deol और किंग खान के बीच विवाद शुरू हुआ। अब Sunny Deol और Shah Rukh Khan के बीच का ये विवाद खत्म होता नजर आ रहा है। हाल ही में टाइम्स नाउ को दिए एक इंटरव्यू में Sunny Deol ने इस पर बात भी की थी। उन्होंने बताया कि Shah Rukh Khan ने उनकी फिल्म गदर 2 देखी और उन्हें फोन करके इसके लिए बधाई भी दी। गदर 2 एक्टर ने कहा, मैंने भी कई मौकों पर उन्हें फोन किया है और अलग-अलग मुद्दों पर बात भी की है। अतीत में कुछ भी हुआ हो, मुझे लगता है वक्त सारे जख्म भर देता है, हम आगे बढ़ जाते हैं।